एक्ट्रस रिच्चा चड़ा भी अभूई शामिल पीपल्स वैक्सीन कैम्पेन में कि सभी लोगों को वैक्सीन मिलनी चाहिए और उसी के साथ उन्होंने एक बहुत ही प्यारी सी बात कहिए उन्होंने कहा है कि जो लोग नहीं अफॉर्ड कर सकते उनको तो at least free of cost मिली चाहिए क्योंकि COVID-19 के टाइम पे काफी सारे लोग ऐसे हैं जिनको वैक्सीन नहीं मिल रही है और उसी के चलते उनको अपनी जान भी गवानी पड़ रही है और ऐसा बिलकुल नहीं होना चाहिए अगर मैं बात करूँ foreign countries की तो foreign countries में ऐसा है कि 87% से जादा लोग vaccinated हैं जबकि हमारे इंडिया में इतनी तादात नहीं है और लोगों को vaccine time से भी नहीं मिल पा रही है और अगर हम बात करें production की तो हमारे इंडिया में production level भी vaccine को लेकर काफी जादा कम है वहीं पर actress इच्चा चड़ा ये भी कहती नज़राई है कि मैं लोगों के इस campaign में उनके पूरी तरीके से साथ हूँ और मेरा मानना भी ये है कि लोगों को time से और free of cost vaccine मिल जानी चाहिए क्योंकि हमारे देश के लिए काफी अच्छा होगा अगर वहीं हम पिछले साल की बात करें तो COVID-19 के चलते अक्टरस इच्चा चड़ा ने काफी लोगों की मदद करी थी उन्होंने राशन लोगों को घर तक पहुंचाया था और medical facilities भी लोगों को provide की थी और अब ऐसा भी लोग कहते नज़र आ रहे हैं कि अक्टरस रिच्चा चड़ा भी अगली सोलू सूद बन सकती हैं वहीं पर अगर हम बात करें अक्टरस रिच्चा चड़ा के work friend की तो उन्होंने काफी सारी Bollywood की बड़ी movies की हैं और आगे भी वो काफी बड़े projects आप लोगों के लेकर आ रही हैं कि वो लोगों के साथ हमेशा से खड़ी रही है और दोस्तो आपकी क्या राय है अक्टरस रिच्चा चड़ा को लेकर हमेश जरूर बताईएगा और दोस्तो अगर आपको चाहिए Bollywood इंडस्री की हर खबर टाइम से पहले तो देखते रहिएगा हमारा चानल जिसका नाम है BOOGLE Bollywood